लेकिन एक सो तीन नुमर बास सीडी जा रही है इसल्ट वाल्ट एक चोटा सा काउं है इसल्ट वाल्ट 11 किलो मेटर है तकलिए 20 मिरट में हम वहां पे पहुन जाते हैं जब सुबह हम ट्रेन से आ रहे थे लूजन तो हमारी ट्रेन दूसरी किनारे की तरफ से आ रही थी हमारा इसल्ट वाल्ट का टूर भी इखताम पजीर हुआ बाबाए इंटरलाकेंग पाहिए पूर्ध इंटरलाकेंग दो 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 जनेवा इस वन जो जो सक्रास जो से क्या जो जो इस जो एक आप जो से डाइब को इस चार बरिय को पहमारी यहां से ट्रेन है और यह हमें लेक जाएगी चिनेवा अब हमारा तब एक ट्रांस्पर होगा हमारा येग जंटते के बाद बंक में आपने अपने ट्रेंचेन करें मजीद दो गैंटे सकार्फर करने के बाद पहुं जाएंगे के जनेवा आपने इसके और आपने सूदिय अगर अगर ज्याहित जगव तो वो देखके दोबारा जो एरपोर्ट पे ट्रेन जा रही है उसमें बैठेंगे और अपने फ्राइट का इंतजार करेंगे बड़ा बिजी दिन गुजरा हमारा कालवारा भी और आज का दिन भी हमारा काफी बिजी होगा करते हैं आपके साथ शेयर लो जी हम पहुंच गए बर्न और यहां से हम अगली ट्रेन लेंगे जिनेवा के लिए और दो गेंडे बाद हम इन्शाला होगे जिनेवा चरे जी मैं ट्रेन में एंटर हो गया यह दो फ्रूर थे यह लिचे वाला फ्रूर और यह उपर वाला मैं उपर वाले फ्रूर में आया था यहां पर पहले आके मैं अपना बैग रखा और यह है सेकंड फ्रूर की सीड्स अच्छा जी ट्रेन के इंदर बच्चों के खेलने के लिए भी उन्होंने यह जगव नहीं है आप मुख्लिव तरीके से बैठ सकते हैं यहां पर अगर आप चार हैं पांच हैं तो फिर भी आप बैठ के गाप शेप लगा सकते हैं सिंगल है वह भी आप शेजरों ने बेशमर बनाई हैं चार्जिंग साकट मुझे तरही मज़र ने आई इसमें मैंने उब बब जा के भी देखा है तब जब जब रोड़ पड़े लिए उपाला है कि इस बोबगी में हाई इन ने किसी बेस्टी में जाए इस कवच में चार्जिंग साकट नहीं थी टिकर चेकर से मैं पूछा तो अच्छे इंटरलाकन हास्टल में जो रुके थे तो मेरी ट्रेंच सुआ सुआ की थी तो जो रिसेप्शन पर लेड़ी तेसरे काता कि आपका जो ग्रेक फास्ट हैम आपको दे देते आप टेक अवे कर दीचे का तो इस आपशन से बनके मुझे बता चला कि जो पिछले मैं मैंने मिस किये थे अब आगे रुकूंगा तो मैं उनसे कैसे कुंगा कि मुझे बढ़ी टी गवे रिकफस्ट कर दे अब देखते हैं कि इसके अंदर मुने रखा गया था अच्छा जी यह वान नीज जो उस है सेंड्वीच जिसको मैं रहा है कि यह वेजिटेबल और यह साथा से चीज़े हैं लेकर मेरा क्याल है कि जहां पर अगर हम स्वीजर लेंड में है तो हम यह परचेज करें तो शायद टैन योरो से कम तो यह चीज़े नहीं होगी लेक जिनेवा लुसामे बहुत स्टार्डवीदी मुचन लेवा शंटर्थ वेले जी पहले हैं तरह बहुत से यूर्बिन सिटी जाने। बहुत से यूर्पिन सिटी मशूर है अपनी रिच हिस्ट्री और एंशेंट ओरिजिन की वज़ा से और जनेवा नमें एक है जनेवा एक मेजर टोर्स डेस्टिनेशन है जो अपने आर्किटेक्चर, मानियोमेंट, म्यूजियम्स और मैनिक्योट गार्डन की वज़ा से मशू है तो आएए एक शार सा विजट करते हैं जनेवा का जब सारा शहर मुस्ली सो रहा होता है तो हम जाग रहे होती है चले जी देख जनेवा और हमारा सिग्नल को दिया आपान इस वकि जब सूरज निकलाता है तो सारे रंग उडा के ले जाता है सिरफ एक रंग रह जाता है और वो होता है सूरज का अपना रंग यह लेक जनेवा के साथ साथ हम इंग्लिश गार्डन में हैं इंग्लिश गार्डन जिसमें दिनिया के सबसे बड़ा फिलावर क्लाग है आम अग्जैक्ट उसकी एंटरस से इस तरफ आते हैं भाई सब नक्षे के मतावक तो हम फिलावर क्लाग को पीछे चोड़ा है थोड़ा सा तो इसलिए हमें देख थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा कि अग्याल है वो लोकेशन जो है ना थोड़ी सी अपन डाउन वही होगी लेट्स मूग चलेजी हम फिलावर क्लाग तक आगे लेकिन मुझे नहीं पता कि कहते देगे यह यह जौरब का सबसे बड़ा फिलावर क्लाग है इससे बड़ा तो काल हमने कसी नों को लास इंटर गया है कि इसमें जो फ्लार्स वेरा लगाएगे है ना वो इस तरह लगाएगे हैं कि हर सीजन में डिफरेंट कलर्स के फ्लार जो है ना वो यहां पर उगते हैं मतलब जो फ्रेश हो जाते हैं तो हर सीजन में इसकी जो एना लुक वो डिफरेंट होती है इस वजह से इसको यह वाला प्लैन ही जागे अब इस सीजन में हमें हमें तो सारे ही कलर एक्टिव नजर आ रहे हैं तेंगे हो सकता कुछ कम हो कुछ ज्यादा हुआ है दर्मियान में जो पौदे से नजर आ रहे हैं यह अपने किसी मक्सूस सीजन में इनका कलर यह हम जनेवा हारबर के आई इधिंक आगे हैं चोटे बड़ी जहाद कष्टियां कि अधियनगात तक यही है कैद हम थोड़ा सा बाहर से भी जा सकते हैं और इसके अंदर से भी जा सकते हैं इसके अंदर से चलते है वाला लेक जनेवा से हमारा प्लैन बना है कि हम ओल्ट टाउन जनेवा की तरफ जाएं उल्टोन जो है वहाँपे बंदा पूरा एक दिन पेंट कर सकता है बेशमार अट्रैक्शन बलके उस अंचे मेंगा जाते हैं कि जनेवा एक कॉम्पैक्ट सिटी है बस पान साथ में तके यह हमारे रस्ते ने आ रहा था प्लेस दिला मैड्लिये ने यहां को तो अच्छी बनी चड़ाई चड़ने पड़ रही है और टाउन जितने भी होते थे मुश्ली किसी उंची जगावे होते थे क्योंकर इस जमाने में सिलाब यह इस तरह भी अचीज़े आते थे तो पूरा शहर तो हसना सो जाता था इस लिए हम किसी भी उंची जगावे लगाता है हुआ है इस एक जग बिल्डिंग से एक लिए इस पीरे के क्रीब यह भी पोर एक चोटी-शी के रहा है यह थे शीआ यहां पे यहां पर आगे बैखते हैं और गफशप करते हैं हम पहुंच गए सेंट पियरे अभी मैं जरा उस टूल तक जाके अपना समान सेट कर लो और फिर मैं आपको इसके बारे में कुछ पताता हूँ सेंट पियरे जो है ना यह एक लैंड मार्क है जनेवा के अंदर पराना चर्च है इसका इस तरफ से यह में इसके पिलर्स नदर आ रहे हैं और इसका जो मिनार वगारा था वो इसके दूसरी तरफ से नदर आता था मैंने आपको दिखाया है अच्छा जी यहां से हम जाते हैं इस जनेवा की आपिए अट्रक्शन्स स्टी सेंटर के अंदर ही औल टॉन के अंदर ही रिफॉर्मेशन वाल यह वो वाल है कि जिन लोगों ने रेस्टोरेशन वर किया है रिफॉर्म की है जनेवा की लाइफ के अंदर उनको खराजरसी पेश किया गया यह बहुत मिशूर पार्क था पार्क डेस बास्शोन और इसके अंदर ही वाल है थरिफॉर्म और दो हॉर्मिय हॉर्म रृर्म इस तरफ है लेकिन इस लेडी ने बताया के थोड़ा साब पीछे जाए इस तरफ दैए वो सामने नजर आगी वाल किसी भी लहार से काम किया था यह 1602 से बोसकार क्रोम वैली जार्ज विल्यम्स इन्होंने 1569 ने कुछ काम किया होगा पार के अंदर काफी जाएंट किसम के चैस बहुत होगा कि हुए है यहां बहुत होगी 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 है मुझा कि यह हैं कि हुए है् यह रस्ता हमें सीधा लेक जनेवा बलके लेक जनेवा का जहां पर रोनी रिवर उसके इंदर घिफता है वहां लेगे जाएगा लेकिन यह दूसरा पुल है पहले जिस पुल के ऊपर से हम आई थे वो डिफरेंट था यह उससे थोड़ा सा जिस तर हमें जा रहा हूंगे लेकिन फोर यह उसके तरह रहा हूंगे लेकिन नव चास तरह से नो चापन पर बहां तो पहुंँ जाएगी और बाकी वहाँ पर देखते हैं क्या काम होता है चार नमर में मैंने कई दफ़ा पढ़ा था वो लिखा हुआ भी था अब ये तीन नमर प्लैटफार्म पर आ गया था प्रीजिसली मारा प्लैन था कि या जिर्ट से या जनेवा से पहुंचना था मालटा तो जब मालटा की मैं डाइरेक्ट फलाट सर्च कर रहा था तो वह काहीं एक्सपेंसिव नज़र आ रही थी जब मैंने थोड़ासा भूर किया तो जनेवा से नीज और नीज से मालटा वाली वार्त सस्थी पढ़ रही थी और जब मैंने नीज को देखा तो नीस के साथ ये एक सिटी मुलक है मुनाको दुनिया का दूसरा चोटा गंड की है और तो मैंने कहा कि चलो उसको भी हाफ डे वांडे में इसली वो कवर हो रहा है तो मैंने ये वाला प्लैन कर लिया तो अभी मैं जा रहा हूं जिनेवा इरपोर्ट वहां से नीस मुनाको हिर नीस और फिर अगिला प्यान करेंगें